नमस्कार आप देख रहे हैं अपना उत्राखंड और आई सबसे पहले आपको बताते हैं भारी लांसलाइट से जुड़ी हुई ये एक खबर जहां केदारना थाइवे पर भारी लांसलाइट हुआ है तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे हैं डोलियो देवी पर बड़ी चत्तान जो है वो नीचे आ गई है सड़क के उपर इसका एक बड़ा तुकड़ा जो चत्तान के समान ही है गनिमत रही कि जिस समय ये हादसा हुआ ये भूसखलन हुआ उस समय सड़क पर कोई नहीं था वर सखलन हुआ पाड़ी का बड़ा हिस्सा सड़क पर आके धराम हो गया है सड़क बंद हो गई दोनों तरफ से आवजा ही पूरी तरह से बंद हो रखी है प्रशासन की टीम बंद हाइवे को खोलने के काम में जुटी हुई है संदीप पुरसाद हमारी सहयोगी और जानकारी की सत्थ फोन लाइन पर इस समय मौझूद हैं संदीप ताजा डेट दीजिए रास्ता खोलने का काम जो लगातार किया जा रहा था कितने तेजी से वो काम हो रहा है और क्या रास्ता खोल दिया गया है या फेर नहीं कि बिल्कुल आपको बता दूँ कि वहां पर कई जगों पर सरक्ता स्लाइडिंग और इसके कहीं खत्रत जो है वो बनाओ है लेकिन अभी जो है जिकेवल केराना दाम के लिए हैली यात्रा है इसके यात्रों की संध्या आजकल बहुत कम है तो इसके वहां पर इसना आवा ग कि बहुत शुक्री आपका संधीब जानकारी के रिए और आगे बढ़ते हैं आगे चमॉली से खबर जहां बद्रिनात हाइवे सुभा से तीन जगों पर बंद है गोचर कमेडा चिनका के पास में मलबा आने से सरक बंद है जिसकी वज़े से बद्रिनात धाम और हेमकुन जाने वाले यात्री रास्ते जो है यहां पर लोग फसे हुए नजर आ रहे हैं रिशिकेश और हरिद्वार जाने वाली यात्रा जो यह रोड है वो बादित हो रखी है यात्री आपा सुभे से जो फसे हुए हैं उनकी तस्वीरे भी आपको दिखा रहे हैं हाला कि मौके पर मशीन लगाकर राइवे को खोलने काम लगाता चल रहा जर वाकर कर दिया गया है कामेरा के पास मार्ग को चुदारू करने का काम जा रही हैं उनको यह खुuit हो फिल इा deposit मे ओर भादिखने का काम जा रही है बहुत शुक्री आपका नतीन सेंबाल जानकारी के लिए चमौली से एगली कवर जहां पर थराली देवाल सड़क बंद हो गई है नंद केश्वरी के पास में पहाडी से भारी मलवा सड़क पर आ गया पहाडी से रुक रुक कर पत्थर गिर रहे हैं जो खत्रे का सबब बन रहे हैं बारिश के बाद कहीं जगों पर लान्सलाइट जोन बन चुके हैं भूस खलन हो रहा है चमौली में कहीं जगों पर बारा से ज़दा सड़के बंद हैं तो उत्राखण में मौसम विभाग ने तेज बारिश का अलर्ट जारी किया है प्रदेश के तीन जिले जिसमें देहरादून है तेरी है बागिश्वर है यहाँ पर भारी से भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है पौड़ी, उत्रकाशी, चमौड़ी, जुद्रप्याग, उद्रम, सेंग नगर, पितोरागर, चंपावत और ननिताल में तेज बारिश का अलर्ट है इसके साथी 11 अगस्ट को बागिश्वर में भारी से भारी बारिश हो सकती है जो भारी से बहुत भारी वर्शा है वो देहरादून, पेहरी और बागिश्वर डिस्टिक में दिख रही है कि यहाँ पर इन तीन डिस्टिक में भारी से बहुत भारी वर्शा देखने को मिलेंगी इसके साथ भारी वर्षा की बात करें तो जो अन्य हमारे डिस्टिक है इल्स के चाहे उसमें उत्तरकाशी है चमोली है रुद्र परियाग है या इसी तरह कुमाव रीजन में है पितरागड है या चंपावत है ननिताल है और इधर में पौड़ी की भी बात करें तो पौड़ के आसपास भूदासाव हो रहा है जो अपना दाइरा बढ़ाता जा रहा है यह पौड़ 22 गाओं की लाइफ लाइन कहा जाता है ऐसे में अगर यह पौड़ जिसको नुकसान पहुंचता है तो ग्रामिनों को आने जाने के लिए बहुत बड़ी परिशानी का सामना करना अकिदार शेत्र के विनक्खाल इंटर कॉलेज राध कैंप में रह रहे आपदा प्रभावित लोग अवाजबास के इलाकों से किराय के मकान में रहने लगे हैं जिसके लिए प्रशासन आपड़ा पीरित परिवार को 4000 रुपे महीने देगा साथी प्रभावित ग्रामिनों को बरतन और जरूरी चीज़ों के लिए 5000 रुपे दिये गए हैं 27 जुलाई को आई हुई प्राकरतिक आपड़ा के बाद में तॉली और तिंगर गाओं के करीब 80 परिवारों को विनक्खाल इंटर कॉलेज में रहाध कैंप में रखा गया था लेकिन अब कॉलेज में क्लास का फाइनल नेने होने के बादी विस्थापन शुरू किया जाएगा जो परिवार हमारे रिलीफ कैम में रह रह रहे थे उसमें कुछ परिवार गिवी सहुलियत दी गई है राजे सरकार के द्वारा कि वो चाहें तो किराय पर भी रह सकते हैं 6 मां के लिए और जो भी किराय विस्था होगी वो राजे सरकार द्वारा भेंड की जाएगी तो इसे क्रम में अभी तक हमों को जो सुचना मिले 33 परिवारों द्वारा यह ऑप्शन लिया गया है कि वो आस पास अपने गाउं के आपने जो भी नियर्वार टाउंचिप है वहापर किराय पे जाएंगी उत्राखन के सबसे बड़े गंगोत्री ग्लेशियर के मुहाने पर पिछले पांच सालों में तेजी से बदलाव आ रहा है इस बदलाव के भले ही प्राकरतिक कारण समेथ कहीं और कारण बताय जा रहे हूं लेकिन बदलाव से हर बार नंदन वन तपोवन कालंदी पास जान है कि बरतमान के परस्तितियां देखी जाते हैं तो इस समय बिल्कुल अलग से बोजबासा से ट्रॉली से पार जाना पड़ता है उसके साइडी साइड से भी रमतपोवन के लिए जाते हैं तो ग्लेशियर में हर साल कुछ ना कुछ बदलाव आ रहा है कभी दर को कभी उदर परिश कार से तरह मैंने यह पाया है कि वहां के रास्ते बदल गए हैं वहां का जो अट्मस्फिर बदल गया है और निश्ची थी यह तो हिमाले की एक अपनी एक गद्वीदी है उस गद्वीदी के अनुसारी सब चीजें हो रही है और हमको इनको सुरक्षित करना है सरच् सुरच पाए हैं हरुदवार नानकमत्ता चंपावत में समझवाब्स नहीं मिल पाई है उनरगर्शन मंत्री प्रेम चंद्र विर्वाल का कहना है कि उत्राखन अपनी एक एक इंच जमीन लेगा क्योंकि यह उत्राखन का हाक है उन्होंने का एक हरुदवार में मेले के बरकार में 615 हेक्टिर शायद है तो इस बरकार के लिए एक 637 हेक्टर तो ये सारी चीजों के लिए हम अपना दावाद क्यों ना करें दुबारे बात्चित क्यों ना करें ये निर्णे हो चुके हैं अज जैसे 615 हेक्टिर पे जियो होना बाकी है निर्णे हो गया लेकिन 637 से बचा है 637 हेक्टर तो उस पर हमने का इस पर हम दुबारे से बात्चित करते हैं तो मेरा मतलब है कि हम अपने परदेश के लिए जितना जादे जादे हम ले सकें वह हमारा परियास है और आगे बरते आपको बताते हैं कि परिस संबत्ती मामले में पूर मुख्यमंत्री हरीश रावत का कहना है कि जहां हमारी सरकार ने चीजों को छोड़ा था वहां से तिल भर भी बात आगे नहीं बड़ी है नहीं आपको बताएंगे बीजेपी के दो मुख्यमंत्री उत्रप्रदेश को बधाई भी दे चुके हैं लेकिन हुआ कुछ भी नहीं है देखे रिपॉर्ट नहीं बाजपा के दो दो चीप इनुसर जो है गुनुगान भी दर शुके और कुछ भी अभी तो राई रती एक देले का फर्क नहीं आया जितनी चीजें हमारे समय में निरधारित हुई थी उससे आगे एक इंच नहीं बड़ पाए और यह आगे बरते हैं मुख्यमंद्री पुष्टे सिंग धामी ने पहले मंत्रियों को लेटरल लिखकर प्रभारी जिलों में किये दोरों की डीटेल मांगी है तो वहीं सियम धामी ने एक और बड़ा वदलाव किया है मुख्यमंद्री अब विभागों की मीटिंग सचीवाले में नहीं बलकि उसी विभाग में जाकर करेंगे डिपोर्ट देखे सरकार जनता के द्वार को और प्रभावी बनाने के लिए मुख्यमंद्री पुष्कर सिंग्धामी ने 2 अगस को अपने सभी मंत्रियों को पत्र भेजकर प्रभारी जुलों के मंत्रियों के दोरे की डीटेल रिपोर्ट मांगी है मकसद है कि सरकार और जनता के 20 संवाद बना रहे ही किसी तरह की शुरुवात मुख्यमंत्री ने अब सरकार के कामकाज में भी शुरू कर दी है अब तक विभागिये समिक्षा बैठके सचवाले में हुआ करती थी जहां सिर्फ विभागों के अफसर शामिल होते थे लेकिन अब सम्मंदित विभागों के अफस में जाकर ही मुख्यमंत्री समिक्षा करेंगे ताकि मुख्यमंत्री बाकी स्टाफ से भी मुलाकात कर सके सीयम का कहना है कि इससे लोगों को जिम्मेदारी का एहसाज भी होगा सरकार के इस कदम से बीजेपी संगठन भी खुश है पार्टी संगठन का करता है कि इससे जहां सराज में ते लोगों की समस्याओं का समाधान भी रफ्तार से होगा हर अधिकारी को अपनी जिम्मेदारी का पता लगेगा मानिय प्रदेश के मुख्यमंतरी की किसी कारले में जाएंगे तो कारले भी अपडेट होगा उसकी सुविधाय चुस्तु दुरूस्त होगी और सबको अपनी जिम्मेदारी का एहसास होगा ये मानिय मुख्यमंतरी जी की बहुत अच्छी पहल है मैं समझता हूँ कि इससे जनता के काम भी जल्दी होगे और जनता को नियाई भी मिलेगा जनता की जो आवसकता है उनकी भी पूर्ती होगे मुख्यमंतरी पुषकर सिंग्धामी बकायदा इसकी शुरुवाद भी कर चुके है मुख्यमंतरी ने इसी हफते सूजना निदेशाले पहुचकर वहाँ एक-एक सेक्षन का निरिक्षन किया और फिर कामकाच की समिक्षा की जबकि गुरुवार को दिल्ली जाने से पहले भी सीम ने इंद्रा नगर इस्थित जला गंब के ओफिस में पहुचकर कामकाच की समिक्षा की देरदून से न्यूज 18 के लिए सुनील नौप्रभाद की डिपोर्ट देरदून के टपकेशुर मंदिर से होकर बहने वाली तमसा नदी में शुकुरवार को एक लड़का बह गया जिसके बाद SDRF ने सर्च आपरेशन चलाया और आज सुभा SDRF की टीम लड़के के शख को बरामत किया रतक का नाम रितेंद्र राना है तो देरदून कैंट करेने वाला है हरदवार में दुकान में घुसे चार हथियार बन बदमाशों ने लाखों की लूट की घटना को अंजाम दिया हरदवार लगसर रोल पर सित पंजन हैरी गाउं में एक केराने की दुकान में राब करीब सवा नौ बजे चार नकापोश बदमाशों ने धावा बोल दिया लूट की वारदात को अंजाम दिया सिसी डिवी कैमरे में ये वारदात कैद हो गई जिसमें चार लोग दुकान में घुसकर दुकानदार पर तमंचा तान कर कैश निकालते वे नज़र आएंगे आपको दुकानदार का कहना है कि बदमाश कैश के अलावा उसके गले से सोने की चेन भी छीन कर भागे हैं उसे करीब पांच लाख रुपे की लूट की गई है लूट की सूचना पर फुलिस वदमाशों की अब खोजबिन कर रही है हलदवानी में शुकरवार को शराब के नश्य में धोते एक नावालिक ने जम कर आतंग बचाया कार्ट गोदाम से लेकर हलदवानी तक नावालिक कार ज्राइवर ने अपनी तेज रफतार से पांच लोगों को तक्कर मार दी और उनको घायल कर दिया लेकिन जब लोगों ने इसकी कार को गेर कर रोक लिया तब भी आरोगी भागने की कोशिश करता हुआ नजर आया इसका वीडियो भी सोशल मीडिया पर वाइरल हो रखा है देख रहे हैं आप ये वीडियो बोले सब पूरे मामने की चानवीन में जुट चुकी है प्रिशिकेश में नियमों के विरुद चल रही गाड़ियों के खिलाफ शुकरवार देर राथ से शनिवार तरके तक ताबर तोड कारवाई हुई है जिसमें 32 गाड़ियों और उनके ड्राइवर्स के खिलाफ आक्शन लिया गया है AITO कार्याले के मताबिक 10 ड्राइवर्स बिना लाइसेंस के पकड़े गए है महीं कुछ अन्ने के खिलाफ बिना फिटनेस के गाड़ी चलाने का भी यहाँ पर चलान कटा गया है ओवर्लोडिंग जैसे नियम विरुद कामों के लिए भी यहाँ पर अपकारवाई की गई है उधरल मोडा जिर में मिजले में पिछले एक दर्शक में छातर संख्या कम होने के कारण सैंकडो प्राइमरी और जूनियर हाइज स्कूल बंद हो गए है और इस साल भी पचास फीजी स्कूलों में नया एडमिशन ही नहीं हुआ है देखे रिपोर्ट एक वक्त था जब हर गाओं में प्राइमरी स्कूल खोलने की मोहिम चली थी लेकिन एक दशक में ही सभी सपने टूप गए और जिले के तीन सो से ज्यादा स्कूल बंद हो गए इस साल भी पचास फीजी प्राइमरी स्कूलों में एक भी नया एडमिशन नहीं हुआ जिसकी वजह से आने वाले दिनों में ये स्कूल भी बंद होने की कगार पर पहुँच जाएंगे शिक्षा विभाद की माने तो पलायन एक बड़ी बजह है जिससे स्कूलों में छातरों की तादाद कम हुई है विभाद अब कलस्टर बना कर शिक्षा व्यवस्था को बेहतर करने का दावा कर रहा है बुक्स तरकार फ्री में दे रही है मिडgens में बच्चोओं मिलना है यह सब चाधे कहना है कि विध्यालियों में शिक्षकों की कमी के साथ ही गुण्वत्ता की पढ़ाई भी नहीं हो रही जिसकी वजह से पहार के काउं में तेजी से स्कूल बंद हो रहे है शिक्षा विभाग प्राइमरी स्कूलों के हालात सुधारने के लिए शिक्षकों को ट्रेनिंग दे रहा है जिससे स्कूलों में पढ़ाई के साथ-साथ छात्रों की तादाद भी बढ़ाई जा सके न्यूजेटीन के लिए अलमोडा से किशन जोशिक की रिपोर्ट B.S.F. इंस्ट्यूट एडवेंचियर एन एडवांस ट्रेनिंग में 12 सदस्य महिला दल रवाना हुए है ये टीम चमॉली में माउंट मुकुट का परवता रोहन करेगी 12 सदस्य इस दल को B.S.F. के कमांडेंट महिश नेगी ने द्वश दिखाकर रवाना किया है अलमोडा सिखवर जहां की एतिहासिक जेल जोकी 1872 में अंग्रेजों ने बनाई थी अगस्त क्रांती की प्रमुख गवाह ये जेल रही है जहां नेहरू से लेकर बड़ा स्वतनतता सैनानी यहां रहा है यह जेल जिसे आज तक राश्चे समारक घोशित नहीं किया है जिसकी लोग मांग कर रहे हैं देखे रिपॉर्ट आजादी की लड़ाई में अलमोडा आंदोलन कारियों का मुख्य केंद्र रहा है यहां की जेल में प्रमुख आंदोलन कारियों को अंग्रेजों द्वारा बंद किया गया जवाहरलाल नहरू दो बार इस जेल में बंद रहे नहरू ने अपनी बुक मेरी आत्म कथा के कुछ अंश भी इसी जेल में लिखे है नहरू की चारपाई, कुर्सी, चर्खा, खाने के बरतन, जेल के नहरू वार्ड में आज भी रखे है नहरू वार्ड को कई सालों से परियाटकों के लिए खोलनी की यूजना वर्षों से फाइलों में दौड रही है, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हो सका है इस जेल को लंबे समय से राश्ट्रिय धरोहर घोशित करने की मांग की जा रही है